कोटा में मातर और शिशु अस्पताल जेकेलोन इन दिनों भीशन गर्मी से जूज रहा है यहां गायनिक वाज में प्रसुताओं और नवजाद बच्चों के लिए न कूलर की व्यवस्ता है और ना ही पंखे ठीक से चल रहे हैं इसकी वज़े से परिजनों को अपने घरों से ही टेबल फैन लाने पड़ रहे हैं आपको बता दे की गायनिक वाज में करीब 20 बैड लगे हुए हैं और यहां प्रसव और ऑपरेशन के बाद प्रसुताओं और नवजाद बच्चों को भरती किया जाता है यहां डस्टिंग लगी है लेकिन वे बंद पड़े हैं पंके तेज गती से नहीं चलते हैं जिससे की गर्मी से राहत मिल सके और ऐसे में गर्मी के चलते वाड में हीटिंग हो रही है इसे प्रसुताओं और बच्चों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और इधर अस्पताल पुर्शासन ने डस्टिंग को ठीक कराने की बात कहकर मामले से पल्ला जार लिया के ठीक रवा दिये एक कंपनी के बच्चों है तो उनमें जो भी है मिस्टे को तो जादा इंजिनियर अच्क ने बता सकता है तो ठीक कर जाएगा